नमस्कार दोस्तों, Nilam Garden Tips में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं इस प्लांट के बारे में बात करूंगी। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि मेरा प्लांट जो है ये Amaryllis Liliy है और इसमें देख रहे हैं कि कितना सुंदर इसमें फ्लावरिंग हो रहा है। तो मैं आज इसी सब पर बात करूंगी। जैसे बहुत सा लोग बोलते हैं कि मेरा प्लांट में फूल नहीं आता है, सिर्फ ग्रोथ बढ़ती है लेकिन फूल नहीं बढ़ता है। तो ऐसा क्यों होता है उसका कारण भी बताऊंगी। तो दोस्तों, जैसे आप कैसे लगा रहे हैं, कौन सा इसका बेस दे रहे हैं, फूल क्यों नहीं आता है, तो मैं इन सबको सवालों को आज जवाब दूंगी। कैसी मिट्टी होनी चाहिए इसके बारे में भी बताऊंगी। तो दोस्तों, कैसे लगाना है बिल्कुल आसान हो जाता है लगाने के लिए। तो मैं इन सब बातों को आज आप लोग को सवाल को जवाब दूंगी, अधिक से अधिक फूल कैसे ले सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर video पर नया है तो आप प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि ये बहुत सुंदर इसमें फ्लावरिंग है, ये स्टेम की तरह खड़ा है। तो ये Amaryllis Liliy है दोस्तों। लिली कई प्रकार की होती है, कितना कलर के भी होती है, बहुत तरीका के भी होती है। लिली बहुत किस्म की वेराइटी की होती है। तो दोस्तों, मेरे पास जो प्लांट है ये Amaryllis Liliy है और इसको मैं आज मैं बताऊंगी कि अधिक मेरा फ्लावरिंग जैसे देख रहे हैं वो कैसे मैं इसको पाई हूँ। तो जैसे मेरा कंटेनर है इसमें मैं लगा के छोड़ दी थी दोस्तों। अब मैं जैसे ही सीज़न ख़त्म होता है तो मैं नहीं निकालती हूँ, इसको इसी में छोड़ देती हूँ। और मेरा जैसे देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग है, तो क्यों है? तो जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पर खड़ा ये है, तो इसको अगर आप फ्लावरिंग ज़्यादा लेना है तो आप Amaryllis Liliy या कोई भी रेन लिली, कोई भी लिली आप नर्सरी से लाएं और जब भी इसका बल्ब चूज करें तो आप मीडियम साइज़ के लिए, ज़्यादा छोटा नहीं, मीडियम साइज़ के लिए, क्योंकि अगर ज़्यादा बड़ा भी लेते हैं तो वो भी अच्छा नहीं होता है और ज़्यादा छोटा लेते हैं वो भी अच्छा नहीं होता है। तो जैसे देखिए कि यहाँ मेरा सब स्टेम जो है बिल्कुल स्वस्थ है और बिल्कुल हरा भरा है। तो दोस्तों, अगर आप नर्सरी से आप ले लाते हैं उसके बाद आप इसको क्या करनी है कि जैसे 50 भाग आप ले लीजिए गार्डन सॉइल, उसके बाद 20% आप इसमें गोबर की खाद ले लें या पत्ती की खाद ले लें। इसमें 20 से परसेंट आप रेत मिलाइए, क्योंकि इससे क्या होता है कि इसके ड्रेनिंग सिस्टम बहुत अच्छा होना चाहिए और इसका वेल ड्रेन सॉइल इसे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो दोस्तों, इस तरह कर कर आप मिट्टी को मिक्सचर बनाकर इसको बल्ब को आप लगाकर और सिर्फ पानी दें। और जैसे ही फरवरी आता है उसी समय एक काम करना है आपको है। उसके बाद आपको इसमें पानी देने के बाद आप इसमें कुछ दिन के बाद जब ग्रोथ बढ़ जाती है तो इसमें क्या करनी है आपको कि अधिक फ्लावरिंग के लिए जैसे देखिए कि मेरा फ्लावरिंग ज़्यादा पूरा घनत्व ले लिया है, तो आप इसमें क्या कर सकते हैं कि हल्की हल्की इसको गुड़ाई करने के बाद आप इसमें खाद डालिए। खाद डालिए, जैसे इसको आप क्या खाद डालेंगे उसके बारे में आगे बताऊंगी। सब कैसे करना है तो इसके बारे में मैं बता रही हूँ। तो इसको केयर करना है कि जैसे इसके डायरेक्ट इसको सनलाइट नहीं चाहिए, लिली प्लांट को सीधा धूप कभी मत दीजिएगा, नहीं तो इसमें क्या होता है कि पत्ती बर्न होने लगती है, पत्तियां जलने लगती है, तो ये सारा चीज़ मुरझा जाता है और फिर आपका ग्रोथ विकास सब रोक देती है। इसे डायरेक्ट सनलाइट नहीं चाहिए, डायरेक्ट इसमें मत दीजिए। इसको कैसा चाहिए तो इसको क्या होता है कि इसको मध्यम धूप चाहिए ताकि अधिक फूल आ सके। धीमी धीमी आप हल्का उजाला चाहिए, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट नहीं चाहिए। तो इसकी मिट्टी की भी बहुत ज़्यादा ऐसा सूखा नमी नहीं चाहिए, क्योंकि मिट्टी इसको हल्की आपको नमी बनाए हुए रखनी चाहिए। और फिर क्या करना है इसको कि आपको इसको महीना में हमेशा गुड़ाई करते रहनी चाहिए। अगर नहीं करेंगे तो आपका बल्ब इतना ज़्यादा हो जाएगा कि फ्लावरिंग ही फिर रोक देती है। लिली प्लांट में अधिक फूल लेने के लिए इसमें क्या करना होता है कि अगर आपको इसमें जैसे ही फूल खिल गया तो इसको आप ऊपर से, जैसे देख रहे हैं कि मेरा स्टेम खड़ा हुआ है, नहीं, इसको नीचे से काटनी है। आप इसे नीचे से कट करें। नीचे से अगर कट करते हैं तो इसको साइड से फिर एक ब्रांच आएगी। जैसे साइड से ब्रांच आएगी तो आपका फिर एक फूल तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों अगर ज़्यादा दिन का फूल हो जाए तो आप ऊपर से नहीं, बिल्कुल नीचे जड़ के पास से काटिए। तो इससे क्या होता है कि ब्रांच बढ़ेगी और फूल ज़्यादा आएगी और सूखा हुआ फूल ज़्यादा दिन तक रहने मत दे। तो ये हो गया केयरिंग इसको। अगर इसको आप पानी कम कितना देना है तो आप इसको पानी ज़्यादा मत दें, नमी बनाए हुए रखें लेकिन गिल्ली नहीं, कीचड़ की तरह गिल्ली नहीं रखनी चाहिए। इसे ज़्यादा नमी पसंद नहीं है। और पानी जब भी दें तो शाम के वक्त दें, न तो अर्ली मॉर्निंग में दें, क्योंकि दोपहर में अगर देते हैं पानी तो इसको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। उस तरह से करना है कि इसमें अधिक नहीं देनी है। अब दोस्तों इसको क्या करना है कि अब इसको भोजन हम क्या पसंद है तो अधिक फ्लावरिंग लेने के लिए आप इसको क्या करनी है कि गुड़ाई करने के बाद आपको एक चम्मच सरसों खली और 10 दाना डीएपी इसको डालनी है। अगर आप लिक्विड बना कर देते हैं तो और भी अच्छा हो जाता। इसे मिट्टी में बनाकर मिलाकर भी आप दे सकते हैं। तो लिक्विड इसलिए मैं कह रही हूँ कि लिक्विड इसमें ज़्यादा असर करता है और बल्ब रहता है तो इसमें गुड़ाई करने में भी नहीं बनता है। तो इस तरह से करनी है दोस्तों। करने के बाद इसमें क्या करना है कि जब देखिए कि मेरा ज़्यादा फ्लावरिंग आ रहा है तो उस समय फिर इसमें दूसरा खाद दीजिए। उस समय इसे कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम का बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, कार्बोनेट का भी बहुत ज़्यादा इसमें ज़रूरी होता है। तो आप इसको अंडा को छिलका को सुखा ले धोकर, और धोने के बाद उसको क्रश करें। क्रश करने के बाद पूरी तरह से पाउडर बना लें। चाहे तो आप ग्राइंडर में पीस सकते हैं। मैं video एक बनाई हूँ जो पूरी तरह से सब दिखाई हूँ प्रोसेस। अगर आप देखना चाहते हैं कि कैसे बनता है सब, तो मैं video डाली हुई हूँ, आप देख सकते हैं। तो इसे पूरी तरह से पाउडर फॉर्म में इसे ले लें और दो दो चम्मच आप एक एक महीना पर आप दे सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपको बहुत ज़्यादा आपको फ्लावरिंग आएगा हेवी अमाउंट में, और फिर इसमें देखने में खूबसूरत भी बहुत ज़्यादा लगता है। तो दोस्तों मैं तो बहुत ज़्यादा समझाने की कोशिश की हूँ, अगर I hope कि आप लोग को समझ आ गया होगा। अगर नहीं भी हो तो आप कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं, और video पसंद आने पर लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।